दोस्तों Google Adsense account में अपना US tax form submit करने के लिए मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज है या मोनेटाइज होने वाला है या आपका पे आउट आप लेने वाले हो तो आपके लिए tax form Submit करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप अपना tax form Submit नहीं करते हो तो आपका जो भी आप पे आउट लेते हो वो तीस परसेंट तक का उसका पेमेंट जो है Google Adsense रोक सकता है या फिर डिडक्ट कर सकता है। तो उस पैसे को बचाने के लिए आपको अपना US tax form submit करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब जिन लोगों ने सबमिट कर दिया था पहले, तो उन लोगों को भी अब दोबारा से नोटिफिकेशन आ रहे हैं कि उनको दोबारा से सबमिट करना पड़ेगा। उनको क्यों सबमिट करना पड़ेगा वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा, और क्या आपको सबमिट करना है या नहीं करना है, उसकी लास्ट डेट क्या है, वो भी आज की इस वीडियो में हम अच्छे से समझेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अपने किसी भी ब्राउज़र में या फिर अपने डेस्कटॉप पे आप काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इसके लिए आप अपने डेस्कटॉप वर्जन में क्रोम को ओपन कर लीजिएगा, वहां आपको adsense सर्च करना है और adsense में साइन इन कर लेना है। adsense में साइन इन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से पेज दिखाई देगा जिसमें कि आपको अपने पेमेंट्स के ऑप्शन पे जाना है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अपने उसी ईमेल आईडी से आपको साइन इन करना है जिससे कि आप पे आउट ले रहे हो, जिस पे अर्निंग आपको हो रही है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आप उस चीज़ को ओपन करने के बाद यहाँ पे पेमेंट के ऑप्शन पे आ जाओगे। यहाँ आपको नीचे की ओर एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग्स के नाम से, जिसमें आपको सेटिंग प्रबंधित करेगा ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो पेमेंट से रिलेटेड आपके सामने पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ आपको पेमेंट का आपका जो खाता नंबर है वो दिखाई देगा, आपका नाम दिखाई देगा, जो भी आपकी आईडीज़ वगैरह में आपने डाल रखा था या आपने पहले का डिटेल सेव किया हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ पे आपकी डेढ़ सौ लिमिट दिखाई देगी जो कि आपने सेट कर रखी है, जो कि सौ डॉलर है या उससे ज़्यादा है, मिनिमम सौ डॉलर होती है। इसके बाद आपकी पेमेंट प्रोफाइल की आईडी दिखाई देगी, आपका जो भी कंट्री है जो आपने डाल रखा है वो दिखाई देगा। इसके बाद आपका जो भी खाते का प्रकार है सब दिखाई देगा। इसी में आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको दो tax form से रिलेटेड जानकारी दिखाई देगी। पहला जो है Singapore से रिलेटेड है, दूसरा जो है US tax form से रिलेटेड है। आज की इस वीडियो में हम US tax form के बारे में बात कर रहे हैं। तो US tax form आपको कैसे सबमिट करना है और क्या आपकी एक्सपायरी डेट है, वो सारी चीज़ें जानने के लिए आपको US tax form के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जो कि आपको यहाँ पे पैन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको दिखाई देगा संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की आपके tax form से रिलेटेड आपकी जानकारी दिखाई देगी। इसमें आपको ब्लू कलर के ऑप्शन से लिखा दिखाई देगा टैक्स की जानकारी और दस्तावेज दिखाएं। तो इसके जो भी डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए आपको नीचे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखिए ऊपर एक आपको नोटिफिकेशन भी दिखाई दे रहा है जिसमें आई का बटन दिखाई दे रहा है आपको रेड कलर का, जो कि आपका वार्निंग का बटन है कि आपका इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस को, जैसे कि मेरा यहाँ पे जो भी फॉर्म का लास्ट डेट है वो खत्म होने वाला है। तो आपको भी जानना है तो इस पर देख लीजिएगा कि आपका लास्ट डेट क्या है, या नीचे भी आपको दिखाई देगा। जब आप नीचे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे डब्ल्यू एट बी ई एन का जो फॉर्म है आपका, आपने जो सबमिट कर रखा था पहले, तो उसमें आपको दिखाई देगा आपने कब सबमिट किया था और उसकी लास्ट डेट क्या है या एक्सपायरी डेट क्या है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे मेरा इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस का है और बाकी सारी जानकारी भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नया फॉर्म दोबारा से सबमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नया फॉर्म सबमिट करेगा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
आप चाहें तो पहले का भी आपका फॉर्म जो है उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हो कि आपने कैसे सबमिट किया था, वो चीज़ें देख देख के भी आप यहाँ पे भर सकते हो। बट यहाँ पे मैं आपको दोबारा से समझा देता हूँ कि आपको कैसे सबमिट करना है, अगर आपको नहीं पता तो। नया फॉर्म सबमिट करेगा ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो आ जाएगी जहाँ आपको लिखा हुआ दिखाई देगा नया फॉर्म सबमिट करेगा ऑप्शन। आपको दोबारा से विंडो दिखाई देगी, इसमें आपको कंफर्म करना है कि आपको दोबारा से फॉर्म सबमिट करना है। नया फॉर्म भरेगा ऑप्शन पर क्लिक करें, क्योंकि आप नया फॉर्म भरते हैं तो आपका पुराना फॉर्म ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा और वो उसमें अपडेट हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, फॉर्म आपको बिल्कुल सही तरीके से भरना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाती है जिसमें लिखा हुआ दिखाई देगा शुरू करने से पहले आपको कुछ जानकारी दिखाई दे रही है और इस tax form के बारे में बताया जा रहा है, जिसमें मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा है कि इसमें 15 से 20 मिनट लग सकते हैं, आमतौर पर इसमें 15 से 20 मिनट या फिर 40-50 मिनट भी लग सकते हैं। अगर आप अपने तरीके से फॉर्म सबमिट कर रहे हैं तो आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा भी लग सकता है, बट अगर आप मेरी वीडियो देख के कर रहे हो तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप 10 से 15 मिनट में इसको सबमिट कर दोगे। इसके बाद आपका देखिए यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपका खाता सुरक्षित रखने के लिए हमें आपकी पहचान की पुष्टि करनी होगी। हो सकता है कि इसमें एक घंटे के बाद हम फिर से आपकी पहचान की पुष्टि करनी पड़े। अगर ऐसा होता है तो आप अपने जो जानकारी भरी है वो सेव नहीं होगी। तो यहाँ पे जैसे आप देखिए फॉर्म भरने का ऑप्शन जो आपको नीचे दिखाई दे रहा है, इस पे जब आप क्लिक करते हो तो आपकी जो आईडी है वो यहाँ पे वेरीफाई होती है पहले आपके डिवाइस पे कि आप ही इस फॉर्म को सबमिट कर रहे हो, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव चीज़ होती है, इसलिए गूगल जो है आपकी आईडी को पहले वेरीफाई करता है। तो यहाँ पे वैसे तो नॉर्मली वेरीफाई हो जाता है, मैंने भी वेरीफाई किया था तो मेरा जल्दी हो गया था। इसके बाद लिखा है कि पैसे चुकाने वाले व्यक्ति की सही पेमेंट प्रोफाइल का इस्तेमाल करें जिससे गूगल को टैक्स की जानकारी मिल रही है। tax form में पैसे चुकाने वाले व्यक्ति या उससे किसी आधिकारिक प्रतिनिधि या एजेंट को हस्ताक्षर होना चाहिए। तो यहाँ पे आप अगर अपनी आईडी का जो भी फॉर्म सबमिट है खुद कर रहे हैं, आप ही उसके मालिक हैं, तो आपकी जानकारी आप बिल्कुल सही भरिएगा। और अगर आप किसी के जानकारी अपने बिहाफ पे भर रहे हैं, जैसे कि कोई कंपनी है उसने आपको एक्सेस दे रखा है जानकारी भरने के लिए, आपको ऑथराइज कर रखा है, तो ध्यान से जानकारी भरिएगा। इसके बाद आपको लिखा हुआ दिखाई देगा फॉर्म भरने के बाद अपने टैक्स से जुड़े और दस्तावेज मांगे जा सकते हैं। यानी कि आप फॉर्म सबमिट करोगे तो हो सकता है कि जिस टाइप का फॉर्म सबमिट कर रहे हो उससे रिलेटेड और जानकारी आपसे मांगी जाए। तो आपसे क्या क्या जानकारी मांगी जाएगी वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है गूगल आपको टैक्स से जुड़े किसी भी मामले में सलाह नहीं दे सकता। टैक्स से जुड़े सवालों का जवाब पाने के लिए अपने टैक्स सलाहकार से आपको बात करनी होगी। तो यहाँ पे अगर आपका कोई कंपनी है और कंपनी के बिहाफ पे आप अपना tax form सबमिट कर रहे हो तो उसके लिए आप अपने टैक्स सलाहकार से बात कर सकते हो। अदरवाइज इंडिविजुअल अगर आप भर रहे हो, जैसे कि मैं भर रहा हूँ, तो आप इस वीडियो में देख लीजिएगा कि मैं किस तरीके से भर रहा हूँ और वैसे ही आपको जानकारी भर देनी है अपनी जानकारी के मुताबिक। यहाँ पे आपको फॉर्म भरना शुरू करेगा ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद आपकी आईडी यहाँ पे वेरीफाई होगी। इसी में हो सकता है कि अगर आपकी वेरीफाई नहीं हो पाती आईडी तो हो सकता है आपको थोड़ी देर बाद फिर आपको दोबारा से कोशिश करनी पड़े, आपकी जानकारी सेव ना हो, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बट यहाँ पे वेरीफाई हो जाती है ऑटोमेटिकली और थोड़ी देर में ऑटोमेटिकली वेरीफाई होने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा जहां आपको कुछ जानकारी दिखाई देगी, जहां आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसमें आपको देखिए पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आपका अकाउंट किस टाइप का है वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि अगर आप इंडिविजुअल हो, जैसे कि मैं हूँ, मैं अपनी आईडी खुद चलाता हूँ, मैं ही उसका मालिक हूँ, तो मुझे यहाँ पे एकल पे सेलेक्ट करना है या इंडिविजुअल का ऑप्शन दिखाई देगा उस पर क्लिक करना है। दूसरा जो है गैर व्यक्तिगत या इकाई का ऑप्शन मिलेगा, अगर आप किसी कंपनी के थ्रू उसके बिहाफ पे अपनी आईडी यहाँ पे डाल रहे हो और यहाँ पे tax form Submit कर रहे हो तो आपको यहाँ पे सेकंड का जो ऑप्शन है गैर व्यक्तिगत या इकाई का, इस पर आपको क्लिक करके अगला कर देना है। इस पर मैंने पहला एकल वाला किया है क्योंकि मैं खुद ही यहाँ पे हूँ और मैं यहाँ पे कोई कंपनी नहीं है मेरी, मैं एकल या इंडिविजुअल यहाँ पे इस पे काम कर रहा हूँ, मेरी जानकारी भर रहा हूँ। तो यहाँ पे एकल पे क्लिक करके आपको अगला प्रोसेस कर देना है। इसके बाद आपको सामने कुछ और ऑप्शंस आ जाते हैं जिसमें आपको दिखाई देगा कि आप अमेरिका के नागरिक हैं, तो यहाँ पे हम नहीं कर देंगे। इसके बाद आपको tax form का टाइप चुनना पड़ेगा कि आपका tax form किस टाइप का है। W eight B E N ये वाला फॉर्म जो होता है ये गैर अमेरिकी लोगों के लिए है। अगर आप अमेरिका में नहीं रहते हैं तो आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे। मैं इस पर ही क्लिक करके इसको सेव करूंगा क्योंकि मैं अमेरिका में नहीं रहता हूँ, मैं हिंदुस्तान में रहता हूँ, भारत में रहता हूँ। दूसरा ऑप्शन जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो क्या है, देखिए W eight E C I, ये जो फॉर्म है, फॉर्म का टाइप है, ये किन लोगों के लिए आमतौर पर इस फॉर्म का इस्तेमाल गैर अमेरिकी कारोबार वह व्यक्ति करता है जिसकी कमाई सीधे तौर पर अमेरिका में कारोबार करके हुई। तो यहाँ पे अगर आप किसी कंपनी के बिहाफ पे कर रहे हैं, चाहे आप अमेरिका के हो या फिर अमेरिका के बाहर के, तो आप इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगला प्रोसेस आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होकर आ जाएगा जिसमें आपको कुछ और जानकारी यहाँ पे भरनी होगी, जिसमें आपका नाम यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, नाम डालना है या ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसके बाद आपका जो डी बी है, डूइंग बिजनेस एज लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इसको आप छोड़ सकते हैं। और इसके अलावा आपका जो देश है, किस कंट्री से है, उस कंट्री का नाम आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, जैसे हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश या नेपाल, भूटान, जो तो अपनी कंट्री का नाम आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके बाद आपको tax identification number T I N देना पड़ेगा। इसमें आप अपना जो पैन कार्ड नंबर है वो डाल सकते हैं, हालांकि ये वैकल्पिक है बट यहाँ पे डाल दीजिएगा, मैं आपको प्रेफर कर रहा हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे अमेरिका I T I N या एस एस एन कोड डाल सकते हैं। अगर आप अमेरिका में रहते हैं तो अमेरिका का जो दस्तावेज है I T I N या फिर एस एस एन जो है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एड्रेस यहाँ पे अपना डालना पड़ेगा, जिसमें आप यहाँ पे अपना कंट्री जो है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपका जो भी कॉलोनी का नेम है वो यहाँ पे डालना पड़ेगा आपको। अपार्टमेंट का है नाम, ये आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, ये वैकल्पिक है तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं। और इसके अलावा जो आपका सिटी है कौन सा है, जैसे मेरा जयपुर है वो डाल दिया, पिन कोड डाल दिया और मेरा राज्य डाल दिया, ठीक है। अब मेरा जो ये तो है मेरा स्थायी पता, जैसे आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, इस पर आपको टिक कर देना है और जो भी आपका स्थायी पता है वो यहाँ पे डालना है। और इसके बाद आपको डाक पता और स्थायी पता अगर आपका एक ही है, सेम ही है, तो आप नीचे वाले ऑप्शन पे डाक पता और स्थायी पता एक ही है, इस पर आप टिक पे क्लिक करके अगला प्रोसेस कर लीजिएगा। अदरवाइज अगर आपका स्थायी पता अलग है और आप रहते कहीं और है, आपको डॉक्यूमेंट्स कहीं और चाहिए कि tax form से रिलेटेड, तो ऐसे में आप अपना दूसरा एड्रेस यहाँ पर डाल दीजिएगा कि आपका डाक जो पता है वो क्या है, और आपका स्थायी पता अगर सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। अगला प्रोसेस आपको करना है फिर फिर उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ और जानकारियाँ भरनी पड़ेंगी, जैसे कि क्या आप टैक्स समझौते के तहत टैक्स कटने की दर को कम करने का दावा कर रहे हैं, तो हम इसी के लिए tax form भर रहे हैं ताकि हमारा टैक्स कम काटा जाए, तो यहाँ पे आपको हाँ पे क्लिक कर देना है। और अगर आप इस चीज़ के लिए नहीं कर रहे हो सबमिट तो फिर आपको नहीं पे क्लिक कर देना है, बट यहाँ पे हाँ पे करिएगा क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग इसी चीज़ के लिए इसको सबमिट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देश जो है फिर आपको दोबारा सेलेक्ट करना पड़ेगा, इसमें आपको भारत सेलेक्ट करना है कि आप किस देश के नागरिक हैं। और इसके अलावा आपको ये तीनों ऑप्शन जो दिखाई दे रहे हैं इन सभी पे टिक करना पड़ेगा। जैसे मैं अब आपको अगली स्क्रीन दिखा रहा हूँ, इस सभी पे आपको टिक करके इनके नीचे का जो ऑप्शन है इन सभी को सेम ऐसे के ऐसे ही आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। चीज़ एग्जैक्ट आपको जैसे स्क्रीन पे दिखाई दे रही है वैसे का वैसा सेलेक्ट कर लेना है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको जैसे टिक लगाए हुए हैं वैसे टिक लगा के आपको अगला प्रोसेस कर देना है। अगला प्रोसेस करने के बाद आपको यहाँ पे अमेरिकी टैक्स में की गई गतिविधियाँ और दी गई सेवा इन सब पे आपने कर ही दिया है। अब इसके बाद आपको टैक्स की रिपोर्टिंग से रिलेटेड विंडो दिखाई देगी, जिसमें आपको ये बताना है कि आपको डॉक्यूमेंट किस टाइप से आपको चाहिए आने वाले टाइम में। अगर आपको ईमेल के थ्रू चाहिए या ऑनलाइन चाहिए अपने Google Adsense में, तो आप यहाँ से इस पर ई डिलीवरी पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको डाक पते पर चाहिए, ऑफलाइन चाहिए, तो नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डाक पते पर दस्तावेज भेजा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोनों में से जो भी आपको सुटेबल हो उस पर आप टिक करके इसको आगे प्रोसेस कर दीजिएगा। इसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देगा दस्तावेज की झलक। जो आपका दस्तावेज है या फिर जो आपका डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर रेडी हो चुका है। रेडी होने के बाद आपको जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है उसका पीडीएफ दिखाई देगा, उसे आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप चाहो तो बाद में भी डाउनलोड कर सकते हो। आपका tax form यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे एडिट हो चुका है, सेव हो चुका है। सेव होने के बाद आपको अगला प्रोसेस कर देना। ये चीज़ होने के बाद आपको यहाँ पे एक टिक लगाने का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आपको लिखा है कि मैं इस बात की पुष्टि करता हूँ कि मैंने tax form की दस्तावेजों की समीक्षा कर ली है और पूरी जानकारी बिल्कुल सही है, आप इसकी पूरी जिम्मेदारी ले रहे हो। तो इस पर आपको टिक करके अगला प्रोसेस कर देना है। अगला प्रोसेस करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से टिक लगाने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको फिर से वेरीफाई करने को कहेगा कि आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल सही है, तो आपको फिर से टिक कर देना है और नीचे आ जाना है। और एफिडेविट का स्टेटस नहीं बदला है, इस पर आपको यहाँ पे नीचे टिक कर देना है। और दोबारा से आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें आपको साल अपना डालना पड़ेगा। अब ये साल किस चीज़ के लिए है वो मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपका tax form पहले ही एक्सपायर हो गया था किसी वजह से, और या फिर आपके आपने tax form Submit नहीं किया था, तो ऐसे में अगर आपने पेमेंट ले लिया है तो उसका तीस परसेंट या अगर कुछ डिडक्ट कर लिया था या रोक लिया था Google Adsense ने, तो वहाँ पे आप उस ईयर को यहाँ पे डाल दीजिए, उस महीने को, उस ईयर को, कि भाई इस महीने से आपका जो भी Google Adsense है उसने पे आउट रोक रखा है, तो वो ईयर यहाँ पे डाल दीजिएगा, जिससे कि आपका उस ईयर का जो रोका हुआ पेमेंट है वो आपको भेज दिया जाएगा आपके नेक्स्ट पेमेंट में ऐड करके। तो ये चीज़ है, ये चीज़ यहाँ पे आप कर दीजिएगा। और इसके बाद आप जैसे इस पर क्लिक करके नीचे आएंगे, ईयर सेलेक्ट करेंगे, आपको एक बॉक्स दिखाई देगा जिसमें आपको प्रेफर, अगर आपने उस ईयर के लिए ही इस tax form को सबमिट किया है कि आपका पहले का पेमेंट रोका गया है, तो उस ईयर और उस मंथ को प्रेफर यहाँ पे जानकारी दे दीजिएगा। अगर आप नहीं भी देना चाहे तो छोड़ भी सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे जानकारी दे भी सकते हो स्पेसिफिक कि भाई इस महीने से जो मेरी अर्निंग थी वो रोक ली थी Google Adsense ने, वो मुझे वापस चाहिए, वो चीज़ यहाँ पे डाल दीजिएगा। और अगर आप नया फॉर्म सबमिट कर रहे हो, दोबारा से सबमिट कर रहे हो, री एडिट कर रहे हो, तो यहाँ पे इन सब चीज़ों को करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें फिर आप अपना जो भी इस ईयर में यानी 2024 से फॉर्म सबमिट कर रहे हो तो 2024 से डाल दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद फिर आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा हाँ और नहीं में आपको टिक करना है, तो इसमें आपको क्या करना है, हाँ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट प्रोसेस कर देना है। इसके बाद आपका नाम यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इसके बाद आपको सबमिट करेगा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
जब आप सबमिट कर देंगे आपका फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो चुका है और थोड़ी देर बाद ही आपका फॉर्म जो है वेरीफाई हो जाएगा, जैसे कि अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। मेरा फॉर्म यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, दावा किया गया यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि मेरा फॉर्म सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है। अब मुझे फॉर्म दोबारा सबमिट करने की जरूरत नहीं अभी फिलहाल। तो मेरा फॉर्म यहाँ पे कब सबमिट किया गया वो तारीख आपको दिखाई दे रही है 16 नवंबर 2024 को, और इसके साथ ही मेरा ये वाला फॉर्म कब एक्सपायर होगा वो भी आपको दिखाई दे रहा है 31 दिसंबर 2027 को ये एक्सपायर हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी आपके फॉर्म में भी जब आप सबमिट करोगे, और जब ये एक्सपायर होगा तब तक की पूरी डेट, यानी तीन साल तक का इसका एक्सपायरी डेट अभी फिलहाल है, तो तीन साल बाद ये फिर से एक्सपायर होगा, फिर से मुझे सबमिट करना पड़ेगा। हो सकता है आने वाले टाइम में कुछ और जानकारी फिर मांगी जाए Google Adsense की तरफ से। ये सब चीज़ें हैं यहाँ पे हो जाएगी, आपका जो भी जानकारी यहाँ पे चेक कर लीजिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है अपना Google AdSense tax form submit करने में, US tax form submit करने में, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आपको क्या दिक्कत आ रही है वो भी इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको अगर कुछ पूछना है या कुछ जानना है, कुछ बताना है तो मुझे आप बता सकते हैं। अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरे Instagram आईडी पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Instagram पे आप सर्च कर सकते हैं डी आर Anil Thakur के नाम से, मेरी आईडी आपको दिख जाएगी, या फिर आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं, या हमारे चैनल के पेज में भी अबाउट सेक्शन में जाके हमारी आईडी पे जा सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो।